Hey guys, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ functional training के बारे में। तो what is functional training, functional training क्या है? तो बेसिकली functional training वो है जो आप आपकी डे टू डे लाइफ में जो चीज़ें करते हो, functional training वो चीज़ों को इम्प्रूव करती है। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखना तो आपको पता चलेगा कि functional training क्या है। मैं इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा functional training के बारे में। और रही बात यह है कि इसका नाम functional training ही क्यों है, क्यों क्योंकि कि आप डे टू डे लाइफ में जो भी चीज़ें करते हो, आप जो भी फंक्शंस करते हो, functional training से आप उन चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हो। गाइस, functional training करने से फ़ायदा ये होता है कि आपकी जिम की इंजरी हो या आपको एक्सीडेंट में हुई कोई इंजरी हो या कोई भी तरीके की लोगों को इंजरी होती है, तो functional training से आप आप एक्सरसाइज के ज़रिए उन इंजरी को हील कर सकते हो और जल्दी से जल्दी आप आपकी एक्सरसाइज पे फिर से कम बैक कर सकते हो। तो functional training बेसिकली आपको बाकी चीज़ों में इम्प्रूवमेंट देता है। जैसे कि आप अगर लेग वर्कआउट नहीं कर सकते हो आपके नीज़ में या फिर आपको एक्सीडेंट में या फिर जिम में कभी भी एक्सरसाइज करते टाइम आपको कभी इंजरी हुई है तो आप सिटअप्स कर सकते हो। और या इसकी बहुत सारी एक्सरसाइजेस है, मैं नेक्स्ट वीडियो functional training के ऊपर ही डालने वाला हूँ, तो इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो पर ज़रूर जाके देखना functional training एक्चुअली होती कैसे है। मैं उसमें छः से आठ एक्सरसाइजेस बताऊँगा, आप वो उन एक्सरसाइजेस को देखना और आप वो उसमें से दो चार एक्सरसाइज ऐसी हैं वो आप उनको घर पे भी कर सकते हो। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप इन एक्सरसाइज को करोगे तो आप जल्दी से जल्दी आपकी इंजरी से रिकवर होंगे और आप आपकी फंक्शनैलिटी जो भी आप दिन में काम करते हो, आप जो भी चीज़ें करते हो, आपकी वो चीज़ें इम्प्रूव होंगी। जैसे कि आपके घर के काम है, पुल है, पुश है, या आप कोई चीज़ को उठा रहे हो हैवी है, या बहुत सारी चीज़ें होती हैं आप डेली लाइफ में काम करते हो, उन काम को आप और अच्छी तरीके से कर सकते हो। जैसे कि कोई हैवी चीज़ उठा के ऊपर रखना है, कोई कोई गलत तरीके से उठाता है, बैक में आज पोजीशन नहीं होती है और कैसे भी उठा देता है तो उसको बैक की इंजरीज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो functional training से बस यही सीखना है आपको कि कौन सी चीज़ को कैसे करना है। वो तो आप यूज़ तो हो जाओगे तो आपको करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बस आपको आपकी लाइफ में functional training को ऐड करना है। जिम करता है वो हफ्ते में दो या तीन बार भी कर सकता है। इस वीडियो को देखने के बाद दूसरे दिन ही मैं functional training के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ। functional training में जो भी एक्सरसाइजेस हैं तो आप उस वीडियो को जाके ज़रूर देखना और मैं उसका लिंक आई बटन में भी डाल दूंगा, जो बाद में देख रहा है वो आई बटन से देख सकता है। तो सिंपल वर्ड में मैं आपको functional training के बारे में समझाता हूँ। जैसे कि आप डेली लाइफ में सिट और स्टैंड होते हो तो वो होती है स्क्वाट पोजीशन। तो उस पोजीशन को और अच्छे से करने के लिए आप सिटअप्स कर सकते हो, नॉर्मल बारबल लेके स्क्वाट कर सकते हो, और जो घर पे कर रहा है तो वो तो सिटअप ही करता है।
और आप कुछ चीज़ उठाने के लिए हैवी हो या लाइट हो, उठाने के लिए नीचे बेंड होते हो, आपकी कमर बेंड करते हो, तो उस पोजीशन में आपका डेडलिफ्ट काम में आता है। आपकी डेडलिफ्ट अच्छी होंगी। ऐसा नहीं है कि आपको वेट लिफ्टर जैसे डेडलिफ्ट करनी है, वो चीज़ अलग है, लेकिन functional training से आप आर्क पोजीशन बना के आपकी डेडलिफ्ट अच्छी कर सकते हो और आप कोई भी चीज़ घर में काम करते हो हैवी लिफ्ट कर सकते हो। और थर्ड एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे कि आप आपकी घर की सीढ़ियाँ चढ़ते हो, आप कहीं चल रहे हो, वॉक कर रहे हो, उसमें आपके लंजेस काम में आते हैं, आपके लेग स्ट्रांग होते हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वॉक कर सकते हो, आप क्लाइंब कर सकते हो। और functional training में आपको मैं पुलिंग और पुशिंग एक्सरसाइजेस भी बताऊंगा। ये भी आपके डेली लाइफ में, जैसे कि आप डोर ओपन करते हो वो पुलिंग एक्सरसाइज हो गई, आप कोई चीज़ को क्लोज़ करते हो, ढकेलते हो, बॉक्स है या बेड है तो वो हो गई पुश एक्सरसाइज। बस functional training का मतलब इतना ही सिंपल है, जैसे कि आप डे टू डे लाइफ में जो भी काम करते हो उस काम में आपको इम्प्रूवमेंट मिलेगा, आप उस काम को और भी अच्छे तरीके से कर सकते हो, आपके इंजरीज होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं और आप वो काम को आसानी से कर सकते हो। जैसे कि किसी को लिफ्टिंग में प्रॉब्लम होती है, बैक पेन होता है, पुश में पुश करने में कोई तकलीफ़ होती है, क्लाइंब करने में तकलीफ़ होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है डे टू डे लाइफ में। तो functional training उसी के लिए है, आप functional training से वो सब चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हो बड़ी आसानी से। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है तो हमारी फंक्शनैलिटी कम होने लगती है, हमारी ताकत भी बहुत सारी आ, हमारी फंक्शनैलिटी कम होने लगती है और हमारी जो भी हम काम करते हैं उसमें काम करने में ज़्यादा ताकत नहीं बचती है। और ये सब मूवमेंट आपको किसी से सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप ये चीज़ लेके पैदा होते हो, आप जैसे जैसे बड़े होते हो आप ये चीज़ें डेली एक्टिविटी में लाते हो। तो functional training से बस ये चीज़ों को आपको इम्प्रूव करना है, ज़्यादा कुछ नहीं, बहुत सिंपल है ये चीज़। तो गाइस सिंपल वर्ड्स में मुझे यही बताना था कि functional training से आपको बहुत सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं। आप घर पे करो या जो जिम जाता है वो जिम में भी हफ्ते में दो तीन दिन कर सकता है। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिस जिसने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले।